फिर्स फंडा में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ आपके साथ भी शेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 9 अपरेल तक के सभी इंपोर्टेंट करन्ट अफेर्स कवर करने वाले हैं हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अन्त तक चरूर देखेगा आज भी आपको क साथी कुछ जानने के लिए मिलेगा साथी का इस सर्शन को सुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूंगा यदि आप हमारे टेली करन्ट अफेर्स वीडियेफ वीकली पीडियेफ और मंतली पीडियेफ चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कॉमेंट में या फिर ड तो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा कोई भी अगर आपका डाउट है मारे पीडियेफ कोर्स से संबंदित तो आप हमें कॉमेंट बोक्स में जरूर लिखेगा तो चलिए फिर करते हैं सुरूबात इस वीडियो सेशन की सबसे बहले 8 अप्रेल को पोर्टल लॉंच किया गया है Office of the Principal Scientific Advisor Government of India के द्वारा आपको जानना चाहिए यह इसलिए न्यूज में है क्योंकि जो MATLAB software होता है वह free of cost अब इस आई स्टेंप पोर्टल पर एवलेबल है कि आई टी मद्रास ने सुधा गोपाले कृष्णन ब्रें सेंटर इसको लॉंच किया है Minister of State for Culture and External Affairs मिनाक्षी लेखी इन्होंने एक वेबसाइट लॉंच किया है जिसका नाम है Temple 360 तो इसमें आप 12 जोतिर लिंग और जो चार धाम है उनके आप कभी भी दर्शन कर सकते हैं डिजिटल इरूप से Union Minister of Information and Broadcasting and Youth Affairs and Sports अनुराज सिंग ठाकूर इन्होंने ब्रोड कास्ट सेवा पोर्टल लॉंच किया है चेतिराई फेस्टिवल ये मिनाक्षी टेंपल मदरई में मनाया जाता है हर साल अपरेल के महीने में देखिए इंडियन इस्ट्रोड आफ एस्ट्रोफिजिक्स जो की बैंगलूरू में है तो यहां पर कुछ रिसर्चर्चर्स ने एक नई गैलेक्सी का पता लगाया है और इसका नाम है UVIT J2022 आपको जानना चाहिए कि चमेली देवी जैन अवार्ड 2021 जो की जर्नलिस्म में दिया जाता है ये इस बार दिया गया है 2020 का आरेफा जोहरी को Union Bank of India Digital Bank Within Bank Create करेगा Bank of महराश ने FinTech Engagement को बढ़ावा देने के लिए National Payments Corporation of India यानि की NPCI के साथ हाथ मिलाया है आपको जानना चाहिए कि पहली बार जो भारत का Export है जो Agriculture Products जो किसी सम्मंदित उतपाद है उनका जो निर्यात है 2021 में 50 Billion US Dollar क्रॉस कर गया है आपको जानना चाहिए कि बारत में Green Hydrogen Business को Expand करने के लिए Indian Oil Corporation, Larson & Tobro यानि की L&T और Renew Power ये तीनों ही साथ आए हैं और Joint Venture को ये Establish करेंगे आपको जानना चाहिए तमिल नाड़ो के CM, MK Sterling ने Lotus Footwear Park की अधार चिला रखी है एलन मस्क ने Twitter में 9.2% stake acquire किये है और ये largest shareholder बन गए है Twitter के आपको जानना चाहिए कि जो NICA है इसके Founder & Chief Executive Officer जो है फालगोनी नायर ये इंडिया की richest self-made billionaire women है और इनकी जो net worth है ये 7.6 billion US dollar है ऐसका है होरून Research Institute ने है चलिए अब देखते हैं 9 अपरेल तक के सभी important current affairs साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि Asian Development Bank ने इंडिया की जो GDP growth forecast है 7.5% पता हिए fiscal year 23 में और 8% का हिए fiscal year 24 में The United Nations suspended Russia from the UN Human Rights Council which was the last country to be suspended from UNHRC in 2011 पूछरे की संयुक्त रास्ट ने रूस को संयुक्त रास्ट मानवादिकार फरीसत से निरंबित कर दिया है 2011 में UNHRC से निरंबित होने वाला अंतिम देश कौन सा था Options आपके सामने है सही answer option C है Libya जानते है देखे important question है आपको जानना चाहिए कि Russian troops ने Ukraine में जो लोगों का नरसंगार किया है उसी को देखते हुए United Nations ने Russia को United Nations Human Rights Council से suspend कर दिया है आपको जानना चाहिए जनवाई 2021 में 15 countries को जो है 3 साल के लिए General Assembly में मतलब नुक्त किया गया था इलेक्ट किया गया था उनमें Russia भी एक था तो अब Russia को यहाँ से suspend कर दिया गया है आपको जाना चाहिए जो UN Human Rights Council है इसमें 47 members है और इसका headquarters जेनिवा स्विजरलेंड में है देखे साल 2011 में लिबिया जो देश है उसको भी यहाँ से suspend किया गया था और उसके बाद अब Russia को suspend किया गया है तो लिबिया क्यों किया गया था लिबिया में भी जो है लोग काफी जो है महां के सासन से काफी परिशान थे प्रोटेस्ट कर रहे थे तो जो मुम्मर गद्दाफी है तो उनके supporting जो forces थे उनने महां पर काफी नरसंगार किया था The World Bank and Asian Infrastructure Investment Bank AIIB will provide a loan of how much crore rupees for the Gujarat Government's Mission School of Excellence Project पूछने की Viso Bank और Asian Infrastructure Investment Bank गुजरात सरकार के Mission School of Excellence Project के लिए कितने crore rupees का रिंड परदान करेगा Options आपके सामने हैं सही answer Option D है 7500 crore rupees तो एक तो आपको जानना चाहिए Mission School of Excellence Project ये Gujarat Government से संबन्दित है और इसका मकसद यह है कि राज्य में जो education quality है उसको improve करना तो इसके लिए World Bank और Asian Infrastructure Investment Bank ये 7500 crore rupees का loan provide करेगा इस तरह से भी पूछ सकते हैं question कि World Bank और Asian Infrastructure Investment Bank किस राज्य के Mission School of Excellence Project के लिए 7500 crore rupees का loan provide करेगा तो उस condition में answer होगा गुजरात बाकि आपको जानना चाहिए हालिमम ने भी पढ़ा था कि West Bengal में जो social protection services हैं उसको support करने के लिए World Bank और इंडिया ने 125 million यूज रूर का loan agreement साइन किया है बाकिया आप जानते हैं गुजराथी गवर्नर आचार्य देवरत हैं Capital गांधी नगर है और Chief Minister भूपेंद्र भाई पटेल है कि हूँ वोन्द प्रिस्टीजियस ओ हैं रिप्राइज फॉर 2022 2022 के लिए प्रतिश्टित ओ हैं रिप्रुसकार किसने चीता है ओप्शन्स आपके सामने हैं सही answer option A है अमर मित्र तो देखिए बैंगॉली ओथर हैं अमर मित्र तो इनको 2022 का O.Henry प्राइस दिया गया है शोर्ट फिक्शन के लिए यह अवर्ड जो है ना यह प्राइस शोर्ट फिक्शन के लिए दिया जाता है यानि जो लगू का था है या लगू का था है या फिर लगू का नहीं आप कह सकते हैं उसके लिए दिया जाता है तो टोटल 20 ओथर्स को दिया गया है 2022 के लिए और उन में से एक हमारे अमर मित्र जी भी है तो देखिए अमरे मित्र जी की एक जो बैंगॉली में एक रचना है जिसका नाम है तो दोनों ये एक ही बुक हैं बेंगॉली में है गानबुरो और इंग्लिस में दब ओल्ड मैन ओफ कुसुंपूर तो इसके लिए ये प्राइज इनको दिया गया है साल 1919 से ये प्राइज दिया जाता रहा है और अमेरिका में दिया जाता है शोट फिक्शन के लिए और हाली हमने देखाते हैं कि राम दरस मिस्रा इनसरस्वती सम्मान 2021 के लिए चुना गिया है आगे बढ़ेंगे डेली मुनिसिपल कॉर्पेशन अमेंडमेंड बिल 2022 अमेंडेड विच एक्ट इंपोर्डेंड कुस्चन है और सही आंसर ऑप्शन सी है दिल्ली नगर निगम विधयक 2022 ने डेली मुनिसिपल कॉर्पेशन एक्ट 1957 में संसोधन किया है जानते इसके बारे में देखे काफी चर्चा में भी रहा ही है तो राज्य समाने डेली मुनिसिपल कॉर्पेशन अमेंडमेंड बिल 2022 इसको पास कर दिया है और इससा मक्सद यह है कि जो डेली में त इस बिल को पास कर दिया है तो देखे डेली मुनिसिपल कॉर्पेशन एक्ट ऑफ नाइंटीन फिफ्टि सेवन इसको अमेंड किया गया है इसमें संसोधन किया आपको उदादे इसी एक्ट में साल 2011 में भी अमेंड किया था इसको तो देखे पहले जो है ना डेली में एक ही Municipal Corporation थी उसके बाद 2011 में इसी वाले Act को जो है संसोधन किया गया इसमें और इसको तीन भागों में बाढ़ दिया एक तो North Delhi Municipal Corporation फिर South Delhi Municipal Corporation और तीसरा East Delhi Municipal Corporation तो और फिर से क्या किया है सरकार ने ये Delhi Municipal Corporation Amendment Bill 2022 राके इसको Unify कर दिया है यनि इन तीनों को जो है एक कर दिया है और नाम रखा है Municipal Corporation of Delhi AIU PSC Residential Coaching Program for Civil Services and Other Government Examinations is meant especially for students and candidates belonging to which community Civil सेवा और अन्य सरकारी परिक्षाव के लिए AIU PSC आवाचिय कोचिंग कारिक्रम विशेश रोप से किस समुदाय के चात्रों और उम्मीदवारों के लिए है options आपके सामने हैं सही answer option C है Muslim जानेगे इसके बारे में देखे Union Minister for Minority Affairs मुकतार अब्बास नक्वी ने नियू पानविल मुंबई में अंजुम ए इसलाम्स UPSC Academy इसको इनोगरेट किया है जो कि एक Residential Coaching Program है Civil Services and Other Government Examinations के लिए तो इसमें जो मुक्यत जो Muslim Community के लोग है जो एस्पिरेंट है जो Candidate है वो यहां से तयारी अपनी कर सकते हैं इंडिया procured IGLAS Man Portable Air Defense Systems from which country? बारत ने IGLAS Man Portable Air Defense System कि तेस से खरीद ने है options आपके सामने है और सही आंसर Option C है Russia देखे एक बात आप यह प्याद रखेगा जो यह लिखा है ना Man Pads इसी full form भी आपको पता होने चाहिए मैन पॉर्टेबल एर डिफेंस सिस्टम तो इंडियन आर्मी ने चाइना और पाइस सारे साथ जो टैंशन चल रही है उसको मद्या नज़त रखते हुए IGLA-S, जो की Man Portable Air Defense System है, इसको जो है, प्रोक्योर किया है, रशिया से, तो क्या है यह, कंदे पर रगा कर आप इसको लॉंच कर सकते हैं, कंदे पर रग कर, और जो एर टार्गेट से कोई हेलिकोप्टर है, या फिर कोई काफी कम उचाई पर एरक्राफ्ट उड़ रहा है, तो उसको हिट कर सकते हैं, इसकी मदद से, विच कंट्री लॉंच्ट दवर्ड लार्जेस्ट इलेक्रिक क्रूज सीप, दुनिया का सबसे बड़ा इलेक्रिक क्रूज जहाज, किस तेस ने लॉंच किया है, सही आंसर, ऑप्शन ए, चाइना है, तो देखे, लार्जेस्ट इलेक गोजेस्ट लोंग है, यह 16.3 मिटर्स वाइड है, तेरा सो पेसेंजर्स इसमें एकॉमडेट कर सकते हैं, अच्छा, आपको जानना चाहिए, थ्री गोजेस्ट इम कहां पर है, चाइना में, कई बार यह कुश्यन पूछा जाता है, एक्जाम में याद रखेगा, जो SSC, र हिंदुस्तान Aeronautics Limited has entered into an MOU with which Aerospace Company for Multi-Mission Tanker, Transport, Aircraft, हिंदुस्तान Aeronautics Limited ने बहु मिशन, टैंकर परिवन विमान के लिए, किस Aerospace Company के साथ समझते ग्यापन में प्रविश किया है, सही आंसर, Option C है, Israel Aerospace Industries, जानेंगे इसके बारे में, तो देखिए, जो H.A.L. हिंदुस्तान Aeronautics Limited, बैंगलोरू में आईए, यह भी याद रखेंगे, इसने एक MOU sign किया है, इसरेल Aerospace Industries के साथ, जिसके तहर, जो Civil Passenger Aircraft होते हैं, उनको Multi Mission Tanker Transport Aircraft में तबदिल कर दिया जाएगा, उसमें Convert कर दिया जाएगा, तो इससे क्या होगा, जो Multi Mission Tanker Transport Aircraft बदलने से क्या होगा, एक तो यह Air Refueling Aircraft के रूप में कारे कर सकेंगे, और जो Cargo है, जो Transport कोई समान ले जाना है, उसके रूप में इनको जो है, यूज किया जा सेगा, तो Civil जो Aircraft है, उनको Air Refueling Aircraft में जो है, Convert किया जा रहा है, इसरेल Aerospace Industries के साथ मिलकर, Which Bill was passed by the Rajya Sabha that seeks to revamp the functioning of Institutes of Accountants and Company Secretaries? Rajya Sabha द्वारा, या आप अब इसको ऐसा बोलेंगे कि, संसर द्वारा, कौन सा विधेक पारित किया गया, जो लेखा कारों और Company सचीवों के संस्थानों के काम काज में सुधार करना चाहता है, आपके सामने हैं, सही answer option D है, Institute of Chartered Accountants, The Coast and Works Accountants, and The Company Secretaries Amendment Bill 2022, देखिए जो Parliament session जो हुआ है, तो इसमें जो भी Bill passed में, उनसे सम्मन्दित questions भी हम देख रहे हैं, और एक दो question और हम देखेंगे, आगे के sessions में, तो यह important रहते हैं, आपके example interview से पूछ लेते हैं, जो important इसमें से भी fact आते हैं, तो आपको जाना चाहिए कि Parliament ने यह, जो Bill है, Institute of Chartered Accountants, The Coast and Works Accountants, and The Company Secretaries Amendment Bill 2022, इसको पास कर दिया है, इसका मकसद किया है, जो Chartered Accountants है, जो Coast Accountants है, और Company Secretaries है, जो इनकी functioning है, जो कारे करने का तरीका है, उसको और, जो है, मजबूत किया जा सके, और effective बनाया जा सके, 4th edition of India boat and marine show, concluded in which city, India boat and marine show का चोता सस्क्रण, किस सहर में संपन हुआ है, options आपके सामने है, सही answer option भी है, कोची, तो 4th edition रहा ये, कोची के रिला में संपन हुआ है, और ये event और्गनाइज के रहा गया, cruise expo के द्वारा, दबुक, Tiger of Trash, Captain Anujanayir, 23, Cargill Hero, is authored by, तो देखे, हमारे पास जो options हैं, ये है, एक तो है, मीना नायर, दूसरी option हैं, हिम्मत सिंग से खावत, तीसरा है कि both A and B, ये चोता है, अतुल सिंगल, तो इसमें सही answer हमारा option C है, both A and B, तो देखे, ये बुक है, हमारे पास, Tiger of Trash, Captain Anujanayir, 23, Cargill Hero, इसको लिखा है, जो ये Captain Anujanayir रहे, इनकी माता जी, मीना नायर ने, और हिम्मत सिंग से खावत ने, Which company has acquired Workplace Collaboration Solution Company, Poly, किस कमपनी ने कारिस्थल, सहयोग समादान Company, Poly का अधिगरण किया है, Options आपके सामने हैं, सही answer option A है, HP, तो Hybrid Work Solution Provider Company है, ये, Poly, इसको acquire किया है, HP ने, कितने amount में, 3.3 billion US, डॉलर में, GOVP and which company will collaborate on EV solutions, GOVP और कौन सी कमपनी, electric vehicle समादानों पर सहयोग करेगी, सही answer option A है, TVS Motor, देखें, जो EV से सम्बंदी कोश्चन है, electric vehicle से सम्बंदी जो कोश्चन है, solar energy से सम्बंदी जो कोश्चन होते हैं, आपके exam point of view से काफी महत्तपूर्ण होते हैं, तो GOVP और TVS Motor Company ने कहा है, कि हम दोनों मिलकर कार्य करेंगे, जिसके तहत हम पूरे देश बर में, जो 2 wheelers हैं और 3 wheelers हैं, इनके लिए, जो EV charging infrastructure हैं, उसको बढ़ाएंगे, जो electric vehicle charging system है, इसको बढ़ाएंगे, फिक्की aspect, इंडिया's gross domestic products growth at what percent for financial year 2022-23, पूछ रहे हैंगे, फिक्की ने वित्यवर 2022-23 के लिए, बारत के सकल घरेलू उत्पात की वृद्धी कितने प्रतिशत पर आ की है, ओप्शन्स आपके सामने हैं, सही answer option C है, 7.4 percent, तो देखें फिक्की की जो economic outlook survey है, इसमें इसने यह कहा है, कि जो 2022-23 हमारा जो fiscal year है, यह financial year है, इसमें जो GDP growth forecast है, यह 7.4 percent रहेगी, minimum 6 percent जा सकती है, और maximum 7.8 percent, Who topped Forbes billionaires 2022 list, Forbes अरपतियों की 2022 की 2022 की सूची में कौन शीर्स पर है, options आपके सामने हैं, सही answer option भी है, Elon Musk, यह नाम आप सभी ने सुना है, Tesla और SpaceX की founder है, Elon Musk, तो यह पहली बार, जो Forbes की billionaires की list है, उसमें पहली position पर आई है, और इनकी संपत्ति बताई गई है, 219 billion US dollar की, इनके बाद दूसरे नंबर पर है Amazon की founder Jeff Pejos, 171 billion US dollar की संपत्ति इनके पास, तीज़े नंबर पर Bernard Arnold and family है, फिर है Bill Gates, फिर है Warren Buffett, आपको जानना चाहिए, पूरे विश्टो भर में 2668 billionaires है, 2668 billionaires है, ऐसा Forbes की जो वर्ड बिलियनेर्स लिस्ट है, इसमें कहा है, और पिछले साल से 87 जो है, कम है, और जो ये सभी billionaires हैं, इनकी टोटल संपत्ति है, 12.7 trillion US dollar, आपको जानना चाहिए, सबस्यादा billionaires, United States में 735, उसके बाद चाइना में 607, बात करते हैं भारत की, तो भारत के अगर हम परस्पेक्टिव में इसको बात करें, तो जो हैरी लाइन्स इंडूस्री के चेर परसन है, मुके संबानी, ये एश्या के रिचेस्ट परसन है, और वर्ड में ये 10th रिचेस्ट परसन है, इनकी संपत्ति आखी गई है, 90.7 billion US dollar की, ठीक उनके बाद है, गोतम अडानी और फैमिली, जिनकी संपत्ति है, 90 billion US dollar की, और ये वर्ड में 11th rank पर है, 10th पर तो होगे मुके संबानी, और ये है 11th पर, तीसरी पोजिशन पर है, SCL Technologies के founder, सिव नादर, ये इंडिया की 3rd richest person है, 28.7 billion US dollar, इनकी जो net worth है, और ओवर्ड में 47th पोजिशन पर है, चलिए अब बात करते हैं, previous assignment questions की, Name the India's first female doctor, Anandee Gopal Joshi, How many airports are included under Krissi-Udani Scheme, 53? Which neighbor country of India has spent poppy cultivation, Afghanistan? Decentralized Waste Management Technology Park at which place in East Delhi, Innaugurated at which place in East Delhi, answer is New Jafrabad, The population of which animal in Assam's Kajiranga Nestle Park and Tiger Reserve has increased by 200 in the past four years, answer is, One-Horn Rhinos, और आप में से कई aspirants ने बिलकुल सही जवाब दिया है, इसी तरह से आप participate करते रहें, बिर्भूम वाइलेंस, कलकत्ता High Court directs CBI probe in TMC leader murder, तो आज का जो हमारा शब्दे यह है, probe, तो probe का मतलब क्या होता है, probe का मतलब आप सभी जानते हैं, किसी चीज में जाच करना, किसी चीज के, जो है, मतलब काफी टीप जाना, उसकी तहह तक जाना, कि क्या बात रही, जैसे आप यहां प्रजेक्टे रहेश, यह गुप्त बातें मालूम करने के लिए सवाल पूछना, जो न्यूस पेपर हैं, वो प्रेजिडेंट का जो पास्ट है, जो उनका, जो उनका, मतलब पास्ट आए, जो भूत काल उनका रहा है, उसके बारे में जाच करें, अलग-अलग जानकारिया प्राप्त कर रहे हैं, तो एक्जामीन और लुक फोर सम्थिंग, इस्पेशली विदा, लोंग तिंग इस्टुमेंट, यह इंग्लिश में आप देखें, तो ट्राइ टु दिस्कवर इन्फोर्मेशन देट अधर पीपल दूनोट वांट यू तो नोट यू तो नोट डिरेक्टली, अब आच की असाइनमेंट कॉस्टन से थेखें, वेर इस इंडियास लार्जेस तुलिप कार्टन लोक देखें, शेशा चलम हील्स, फेमस पर रेट्स अंडलूट रिजर्व्ट अर लोक देखें इन विच शेट इन मार्स 2022, फेम नरेंडर मोदी अड्रस्ट मत्वाद धर्म महामिला 2022 ओर्गनाइज़ इन विच स्टेट ओन देखें विच स्टेट अंडलेंध बर्थ अनिवर्श्री अफ्री श्री हरी चंद ठाकूर। तो पाज़ो कोश्चन्स महत्पूर्ण है कोमेंट वोक्स में जवाब जरूर दीजिएगा साथी करेंट अफेस फंड़ाओ आप टेलीग्राम पर भी जोन कर सकते हैं या आप रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करेंट कोई जसे हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं सा कमेंट बोक्स में जरूर बताईएगा थैंक्यू गाइस